यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है, अठानवेवा दिन, जीवन के संघर्ष का सामना कैसे करें, बलकि मुझे उसका नाम भी याद नहीं है और मैं उसकी बाचीत के बारे में ज़्यादा नहीं सोचता, हम दोनों 18 साल के थे, वह तभी सेना में भरती हुआ था, जब वह अपना देश देने के लिए खड़ा हुआ, तो उसने द्रश्च साधन के रूप में सेना के जूते पेश किये, उसने एक जूते को भरोसा और दूसरे को आग्यापालन नाम रखा, उसने उनका उलेख मसीही जीवन के दाएं और बाएं जूते के रूप में किया, वह केवल 17 मिनट तक बोला, लेकिन उसके चित्रन ने घर को मारा और मैं इसे कभी नहीं भूल सकता। हम गहरी जड़ पकड़ते हैं, भजन लिखने वाला याद ताजा करने वाली अभिव्यक्ती का उप्योग करता है, गहराई गहराई को पुकारती है, कोई भी चीज जो हम में गहरी नहीं है, वह दूसरों में गहराई तक नहीं पहुंचेगी। कुछ मसीही लोगों का मज़ाक उड़ाया जाता है। फिर भी वह सच्चाई जानता है कि परमेश्वर सबसे महान सुरक्षा हैं, जिस पर वह खड़ा रह सकता है। इन सब के बीच वह खुद से कहता है, हे मेरे प्राण तू क्यों गिरा जाता है। तू अंदर ही अंदर क्यों व्याकुल है। परमेश्वर पर भरोसा रख क्योंकि वह तेरे मुख की चमक है। वह मेरे परमेश्वर हैं, मैं फिर उनका धनिवाद करूंगा। वह सभी संघर्षों, परिक्षाओं और प्रलोभनों को जानता है। आपको अपनी नजरें परमेश्वर पर केंदरित करनी चाहिए और उन पर भरोसा रखते हुए उनकी आग्या का पालन करना चाहिए। प्रभू आपको धनिवाद कि आपने अपना प्रेम मुझ पर केंदरित किया है। मेरे उद्धार करता और मेरे परमेश्वर मुझे आप पर भरोसा रखने और आपकी आग्या का पालन करने में मेरी मदद कीजिए। नयानियम लूका 12-1-34 चिंता और निराशा। डर और चिंता का जवाब है भरोसा करना और आग्या पालन करना। चिंता निराशा और डर से निपटने के लिए इश्यू हमें साथ तरीके बताते हैं। नमबर एक परमेश्वर का भय मानो और किसी का नहीं। यदि आप सही रीती से परमेश्वर का भय मानते हैं तो आपको किसी से भी डरने की ज़रूरत नहीं है। मैं तुम्हें चिताता हूँ कि तुम्हें किस से डरना चाहिए। घात करने के बाद जिसको नरक में डालने का अधिकार है उसी से डरो वरन मैं तुमसे कहता हूँ उसी से डरो। नमबर दो परमेश्वर के लिए अपना मूलिय समझें। इशू आपसे कहते हैं चिंता मत करो या मत डरो क्योंकि परमेश्वर के लिए आप मूलिवान हैं, वहाँ आपसे प्रेम करते हैं, तुम बहुत गरोईयों से बढ़कर हो, वहाँ नस्दीक से जानते हैं, तुम्हारे सिर के सब बाल भी गिने हुए हैं. नमबर तीन, पवित्रात्मा पर भरोसा करें, वहाँ आपसे कहते हैं कि चिंता मत करो क्योंकि आप सहायता के लिए पवित्रात्मा पर भरोसा कर सकते हैं. जब आप विरोध, कठिन परिस्थिती, मीटिंग आदी का सामना करें, तो इशू कहते हैं कि जब लोग तुम्हें सभ इशु कहते हैं कि चिंता करने से आप जीवन के संपूर्ण उद्देशी से चूक जाएंगे, किसी का जीवन उसकी संपत्ती की बहुतायत से नहीं होता, वह एक व्यापारी का द्रश्टांत सुनाते हैं, जिसने बहुत ही सफल व्यावसाय स्थापित किया और बहुत धन कमाय शायद पूरी दुनिया उसकी तारीफ करती थी, मगर इशु उसका वर्नन एक मूर्ख और असफल व्यक्ती के रूप में करते हैं, उससे गलत अनुमान लगाया कि वह कई सालों तक जीवित रहेगा, उसने इस जीवन के परे कभी नहीं देखा, उसका जीवन सिर्फ उस पर केंद्रित था, शब्द मैं या मेरा ग्यारा बार आता है, उसने सोचा कि वह योग्य है और उसकी संपती भी योग्य है, वह धनी बनने के तरीकों को समझने में सच में असफल रहा, वह परमेशुर के प्रती धनी नहीं था, जैसा कि बताया गया है, एक व्यक्ती अपने आ अपने प्राण की चिंता ना करो कि हम क्या खाएंगे, ना अपने शरीर की क्या पहनेंगे, इसमें कोई गलती नहीं है, लेकिन यहाँ आपका केंद्र नहीं होना चाहिए, भोजन से प्राण और वस्तर से शरीर बढ़कर है, इशु बताते हैं कि चिंता विश्वास के जाएगी, ऐसा पहनाता है, तो हे अल्प विश्वासियों, वह तुम्हें क्यों न पहनाएगा, परमेश्वर की देखभाल और प्रावधान में भरोसा करने के लिए विश्वास शामिल है, नमबर साथ, परमेश्वर की राजिकी खोज करें, भरोसा और आग्या पालन साथ साथ चलते हैं, बजाए इसके कि आप खुद के लिए इखटा करें, आपको परमेश्वर की नजर में धनी होना जरूरी है, भौतिक चीजों के बारे में चिंता करने के बजाए आपको उनके राजिकी खोज करनी चाहिए, जिसे परमेश्वर ने अपनी प्रसनता में आपक डरो, मुझे आपके राजिकी खोज करने और मुझे इस बात पर भरोसा करने में मेरी मदद कीजिए कि ये वस्तुएं भी तुम्हें मिल जाएंगी पुराना नियम, व्यवस्ता विवरण 9 का 1 से 10 के 22 तक, डर और असफलता परमेश्वर की आशिशें शुद्ध अनुग्रह हैं, इसका कारण तेरा धर्म वव मन की सिधाई नहीं है मूसा परमेश्वर के लोगों को याद दिलाता है कि पिछले दिनों में सभी चीजें उनके लिए गलत सावित होई वह उनसे कहता है कारण यह था कि तुमने अपने परमेश्वर यहवा की आग्या के विरुद्ध बलवा किया और ना तो उसका विश्वास किया और ना उसकी बात माने मूसा उनसे कहता है कि अब उन्हें परमेश्वर पर भरोसा करना होगा और उनकी आग्या माननी होगी तु अपने परमेश्वर का भय माने और उसके सारे मारगों पर चले उससे प्रेम रखे और अपने पूरे मन और अपने सारे प्रान से उसके सेवा करे और यहवा की जो आग्या और विधी मैं आज तुझे सुनाता हूँ उनको ग्रहन करे जिससे तेरा भला हो जब हमें परमेश्वर की आग्या का पालन ना करने की इच्छा होती है तो इसका कारण यहा है कि हम भरोसा नहीं करते हैं कि उनके दिल में हमारे लिए सिर्फ भलाई है हमें यह सोचना अच्छा लगता है कि हम परमेश्वर से बहतर जानते हैं कि हमारे लिए क्या अच्छा है मगर सच्चाई यहा है कि परमेश्वर की आग्याएं आपके भले के लिए हैं परमेश्वर आपसे प्रेम करते हैं, वहाँ आपकी चिंता करते हैं और वहाँ आपको जानते हैं और इसलिए वह चाते हैं कि आप उनकी आग्या माने सच्चाई यहा है कि आप परमेश्वर पर भरोसा कर सकते हैं चाहे आपको उनकी आग्याएं कठिन या प्रतिबंधित प्रतीत हों सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने आपको चुना है स्वर्ग और सबसे उंचा स्वर्ग भी और प्रत्वी और उसमें जो कुछ है वह सब तेरे परमेश्वर ही का है तब भी परमेश्वर ने तेरे पूर्वजों से स्नेह और प्रेम रखा और तुझे चुना है यहाँ विश्वास आंतरिक है ना की बाहरी अपने अपने हृदय का खतना करो फिर भी विश्वास क्रियाशील होता है आपको परमेश्वर के आदर्शों का अनुसरन करने और अनाथों और विद्वाओं का नियाई चुकाने और परदेशियों से प्रेम करने और उन्हें भोजन तथा वस्तर देने के लिए बुलाया गया है इसमें जाती बेदभाव नहीं होना चाहिए हमें गरीबों और कम अधिकार प्राप्त लोगों से विशेश प्रेम रखना चाहिए और उनकी सेवा करनी चाहिए परमेश्वर का वायदा है कि यदि आप उन पर भरोसा करें और उनकी आग्या मानें तो आप बढ़ता और बहुतायत देखेंगे तेरे पुर्खा जब मिस्र से गए तब सत्तर ही मनिश थे परन्तु अब तेरे परमेश्वर यहवा ने तेरी गिनिती आकाश के तारों के समान बहुत कर दी है प्रभू आपको धनिवाद कि आपने मुझसे प्रेम किया है और मुझे चुना है आज मेरी मदद कीजिए कि मैं आपका भय मानूँ आपकी इच्छा के अनुसार चलूं संपूर्ण मन और संपूर्ण प्रांच से आप से प्रेम करूं और आपकी सेवा करूं अनाथों, विद्वाओं का नियाई चुकाने और परदेशियों से प्रेम करने में मेरी मदद कीजिए मैं प्रार्थना करता हूँ कि आप अपने चर्च को आकाश के तारों के समान गिंती में बहुत कर दें लुका बारा का बाइस अपने प्राण की चिंता ना करो कि हम क्या खाएंगे न अपने शरीर की क्या पहनेंगे शरीर के आकार, छवी, स्वास्त्य और पौश्टिक्ता के बारे में चिंता करना बहुत आसान है मुझे यह मानना होगा कि जब हम आने वाले समारों के बारे में सोचते हैं तो सबसे पहले दिमाग में यही आता है कि मैं क्या पहनूँगी आज का वच्चन और तुम इस बात की खोज में ना रहो कि क्या खाओगे और क्या पीओगे और ना संदे करो क्योंकि संसार की जातियां इन सब वस्तूओं की खोज में रहती हैं और तुमारा पिता जानता है कि तुमें इन वस्तूओं की अवश्यकता है परन्तु उसके राज के खोज में रहो तो ये वस्तूओं भी तुमें मिल जाएंगी लूका बारा उनतीस और इकतीस